हेलो दोस्तों, आपका बहुत ही स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल revingengine में। तो आज हम बात करने वाले हैं एक इलेक्ट्रिक गाड़ी के बारे में, जो कि टाटा की तरफ से आती है, जिसका नाम है Nexon EV। दोस्तों, आपको मालूम ही है कि पेट्रोल के प्राइसेस तो आसमान छू रहे हैं, तो लोग पेट्रोल को अवॉइड कर रहे हैं इस्तेमाल करना, तो लोग मोस्टली किसी और फ्यूल की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, जैसे कि सीएनजी हो गया। लेकिन इसके अलावा हमारे पास एक और ऑप्शन है जो कि है इलेक्ट्रिक कार्स का। इंडिया में कुछ गिनी चुनी इलेक्ट्रिक कार्स ही आती हैं, जिसमें से एक है Tata Nexon EV। ये कुछ गिनी चुनी कार्स में से है जो कि इलेक्ट्रिक में आती है। इलेक्ट्रिक कार्स पेट्रोल कार से थोड़ी महंगी आती हैं, लेकिन जो इनका रनिंग कॉस्ट होता है वो पेट्रोल कार से काफ़ी कम होता है। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे गाड़ी के फ्रंट लुक्स के बारे में। तो जो गाड़ी का फ्रंट लुक आपको मिलता है वो बहुत ही मस्कुलर मिलता है। तो सामने आपको एक ब्लैक कलर की स्ट्रिप मिलती है जो कि दोनों हेडलाइट्स को ज्वाइन करती है और उस पर आपको टाटा का लोगो मिलता है। और उसके नीचे आपको एक ह्यूमैनिटी लाइन मिलती है जो कि कुछ स्काइश ब्लू रंग की है। और नीचे आपको फॉग लाइट्स मिलती हैं जिसमें आपको वही स्काइश ब्लू रंग की सराउंडिंग मिलती है। और दोस्तों, यहाँ पर नीचे आपको एक ट्राई एरो पैटर्न वाली ग्रिल मिलती है। और दोस्तों, बात करते हैं गाड़ी की हेडलाइट्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको हेलोजन प्रोजेक्टर्स मिलते हैं, लेकिन हाई बीम के लिए आपको नॉर्मल हेलोजन बल्ब मिलता है। और गाड़ी में आपको एलईडी डीआरएल्स भी मिलते हैं जो कि इंडिकेटर में कन्वर्ट हो जाते हैं जब आप इंडिकेटर को ऑन करेंगे। तो दोस्तों, ये तो बात होगी गाड़ी के फ्रंट लुक्स के बारे में। अब बात करते हैं गाड़ी के साइड लुक्स के बारे में। तो दोस्तों, गाड़ी जो है वो साइड से भी दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है। यहाँ पर आपको black dot A pillar, B pillar और सी पिलर मिलता है। और जो रूफ मिलता है गाड़ी का वो आपको वाइट फिनिश में मिलता है। जो गाड़ी के डोर हैंडल्स हैं वो आपको बॉडी कलर्ड फिनिश में मिलते हैं और जो गाड़ी के ओ आर वी एम्स है वो आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिलते हैं। और अब बात करें गाड़ी के व्हील्स और टायर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं, जिनका जो टायर प्रोफाइल है वो है two one five by sixty R sixteen का। अगर आप बेस मॉडल लेंगे Nexon EV का तो वहाँ पर आपको 16 इंचेस के स्टील व्हील्स मिलेंगे। जो गाड़ी के डायमेंशंस है वो भी आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे होंगे। अगर आपको डायमेंशंस पढ़ने हैं तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। और अब बात करें गाड़ी के रियर प्रोफाइल के बारे में, तो यहाँ पर आपको एलईडी टेल लाइट्स मिलती हैं, लेकिन जो ब्लिंकर्स हैं और इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन बल्ब में ही मिलता है। ऊपर सेंटर में आपको टाटा का लोगो मिलता है और उसके नीचे आपको नेक्सॉन की बैजिंग मिलती है। आपको राइट साइड में ईवी की बैजिंग मिलती है और लेफ्ट साइड में आपको जिप्ट्रॉन टेक्नोलॉजी की बैजिंग मिलती है जो कि इस गाड़ी में इस्तेमाल की गई है। पीछे आपको रियर वॉशर वाइपर के साथ रियर डिफॉगर भी मिलता है। और अब बात करें गाड़ी के बूट स्पेस के बारे में, तो यहाँ पर आपको 350 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है और आपको पार्सल ट्रे भी मिलती है। पीछे आपको एक बूट लैम्प भी मिलता है और आपको हुक्स भी मिलते हैं अपने बैग्स को टांगने के लिए। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे गाड़ी के इंटीरियर के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट डोर के बारे में। यहाँ पर आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स मिलते हैं, गाड़ी को लॉक अनलॉक करने के कंट्रोल्स मिलते हैं और आपको जो डोर खोलने के लिए हैंडल मिलता है वो क्रोम फिनिश के साथ मिलता है। आपको नीचे एक बॉटल होल्डर मिलता है, अम्ब्रेला होल्डर मिलता है और आपको आगे के डोर्स में स्पीकर भी मिलता है।
और आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक ट्रीटमेंट भी देखने को मिलेगा डोर में। तो दोस्तों, जो आपको गाड़ी का डैशबोर्ड मिलता है वो आपको डुअल टोन ट्रीटमेंट के साथ मिलता है। ऊपर आपको काले रंग का इस्तेमाल देखने को मिलेगा और नीचे आपको थोड़ा सा बीच टाइप कलर का इस्तेमाल देखने को मिलेगा और आपको बीच में ग्लॉसी ब्लैक ट्रीटमेंट देखने को मिलता है। तो दोस्तों, आपको ऊपर यहाँ पे एक सेवन इंचेस का हारमन का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है, जो सपोर्ट करता है A M, F M, Bluetooth, U S B, aux, Apple CarPlay और एंड्रॉयड ऑटो। और नीचे आपको एसी वेंट्स मिलते हैं और उसके नीचे आपको इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के कंट्रोल्स मिलते हैं और उसके नीचे आपको मिलता है एक fully automatic climate control system. और अब बात करें गाड़ी के सेंट्रल कंसोल के बारे में तो यहाँ पर आपको एक बॉटल होल्डर मिलता है, गाड़ी का ड्राइव मोड सिलेक्टर मिलता है, हैंड ब्रेक मिलती है और आपको एक हैंड रेस्ट भी मिलता है। जो गाड़ी का ग्लो बॉक्स है वो आपको काफ़ी डीप मिलता है और उसमें आपको एक टैबलेट होल्डर भी मिलता है और आपको गाड़ी में एक सनरूफ भी मिलती है। और अब बात की जाए गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील के बारे में तो यहाँ पर आपको एक फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलता है जिस पे आपको स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल्स भी मिलते हैं। और इस गाड़ी में आपको एक सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जिसमें जो आपको स्पीडोमीटर मिलता है वो एनालॉग मिलता है, जो बाकी सारी इन्फॉर्मेशन है वो आपको डिजिटल मिलती है, जैसे कि टैकोमीटर हो गया, ओडोमीटर हो गया, ट्रिप मीटर हो गया, गाड़ी की बैटरी का लेवल हो गया और ऐसी आपको कई सारी इन्फॉर्मेशन इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिल जाएगी। और दोस्तों बात करें गाड़ी की फ्रंट सीट्स के बारे में तो यहाँ पर आपको लेदर सीट्स मिलती हैं जो कि बहुत ही कंफर्टेबल हैं और आपको अच्छा सपोर्ट प्रोवाइड करेंगी। और जो गाड़ी के हेडरेस्ट हैं आगे के वो भी आपको एडजस्टेबल मिलते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात लगती है मुझे, क्योंकि गाड़ी में एडजस्टेबल हेडरेस्ट ही होने चाहिए, चाहे कोई भी गाड़ी हो। तो दोस्तों गाड़ी के पीछे चलते हैं और आपको पीछे की सीट्स के बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे गाड़ी के पीछे के डोर के बारे में। तो यहाँ पर आपको एक वन लीटर का बॉटल होल्डर मिलता है और स्पीकर भी मिलता है पीछे और पावर विंडो का कंट्रोल भी मिलता है। और अब बात करें पीछे की सीट्स के बारे में तो ये भी आपको काफ़ी कंफर्टेबल मिलती हैं और जो आपको पीछे लेग रूम और हेड रूम मिलता है वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है। और जो गाड़ी के पीछे के हेड रेस्ट हैं वो भी आपको एडजस्टेबल मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपको बीच में एक आर्म रेस्ट भी मिलता है जिसमें आपको दो कप होल्डर्स भी मिलते हैं और आपको पीछे दो एसी वेंट्स भी दिए गए हैं, लेकिन आपको पीछे कोई चार्जिंग सॉकेट नहीं मिलता है। आपको इन सीट्स में सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का भी फंक्शन मिलता है। तो दोस्तों बात की जाए इस गाड़ी के दिल के बारे में, यानी इस गाड़ी की इलेक्ट्रिक मोटर। तो दोस्तों इस गाड़ी में आपको एक परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोनस मोटर मिलती है जो मैक्सिमम पावर पुट आउट करती है 129 पीएस की और मैक्सिमम टॉर्क पुट आउट करती है 245 न्यूटन मीटर्स का। इसमें आपको मल्टीपल ड्राइव मोड्स मिलते हैं जो है ड्राइव और स्पोर्ट्स। इस गाड़ी में आपको एक सिंगल स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिलता है और आपको 30.2 किलोवाट आवर की high energy density lithium ion battery मिलती है इस गाड़ी में। जो आपको इस बैटरी की रेटिंग मिलती है वो है I P sixty seven. जो इस गाड़ी की बैटरी की प्लेसमेंट है वो आपको इसके फ्लोर में देखने को मिलेगी। इस गाड़ी को चार्ज करने में आपको कम से कम आठ से नौ घंटे लग जाएंगे अगर आप एक रेगुलर चार्जर से इसको चार्ज करेंगे। लेकिन अगर आप फास्ट चार्जर का इस्तेमाल करेंगे तो आप एक घंटे में zero to eighty percent battery charge कर सकते हैं इस गाड़ी की। जो इस गाड़ी का रेंज है वो आपको अप्रॉक्सीमेटली 220 से 250 किलोमीटर्स का देखने को मिल जाएगा एवरेज सिटी कंडीशंस में।
आपको इस गाड़ी की बैटरी पर आठ साल या फिर एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर की वारंटी देखने को मिलती है। और जो आपको गाड़ी पे वारंटी मिलती है, वो आपको मिलती है तीन साल या फिर एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर्स की। और दोस्तों, बात की जाए गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर आपको डुअल फ्रंट एयर बैग्स मिलते हैं एबीएस मिलता है ईबीडी मिलता है सीएससी मिलता है, रियर पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, रिवर्स पार्किंग कैमरा मिलता है, रियर डोर चाइल्ड लॉक मिलता है, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स मिलते हैं। आपको इसमें driver seat belts with pretensioners and load limiters देखने को मिलती है, रियर डिफॉगर देखने को मिलता है, रियर वाइपर देखने को मिलता है। और सबसे बड़ी बात, इस गाड़ी में आपको फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग देखने को मिलती है। इस गाड़ी में आपको बहुत ही बेहतरीन हैंडलिंग देखने को मिलती है, क्योंकि जो उसके आगे के सस्पेंशन है वो है independent MacPherson strut with coil spring और जो रियर सस्पेंशन है वो है twist beam with dual path strut. और अब बात करेंगे गाड़ी के कलर ऑप्शंस के बारे में तो यहाँ पर आपको तीन कलर्स देखने को मिलते हैं, जो कि है signature blue silver, moonlight silver और ग्लेशियर वाइट। और दोस्तों अब लास्ट में बात करते हैं गाड़ी की प्राइसिंग के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको तीन वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं, जो कि हैं एक्स एम, एक्सजेड प्लस और एक्सजेड प्लस लक्स। जो एक्स एम की प्राइस है वो है thirteen point nine nine lakhs ex showroom Delhi. जो एक्स जेड प्लस की प्राइस है वो है fifteen point five six lakhs ex showroom Delhi. और जो एक्स जेड प्लस लक्स की प्राइस है वो है sixteen point five six lakhs ex showroom Delhi. तो दोस्तों आज के वीडियो में तो बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस तुरंत मिल जाएँ। Thank you. जय हिंद।